हेलो एवरीवन, आप सबको के एफ़ सी ब्लॉग में बहुत बहुत स्वागत है। आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का रेसिपी है masala dosa. देखिए कितना क्रिस्पी और कितना कलरफुल आया है। यहाँ पे मैं ज़्यादा कुछ सामान भिगोया नहीं हूँ, जैसे कि मेथी दाना और पोहा वगैरह क्या क्या सब भिगाते हैं तो मैं नहीं भिगाई हूँ। मैं यहाँ पे इंस्टेंट बना के आप लोगों को दिखाऊँगी। वो भी बहुत टेस्टी, बहुत अच्छा लगेगा। और सिर्फ जो तूर दाल होता है, जो डोसा लाता है, सिर्फ उसको और जो चावल होता है, बिना बॉयल का जो चावल होता है सफ़ेद कलर का, वो लेके मैं भिगो दी हूँ। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा खट्टा दही दे के इसको मिक्सी जार में पीस लूँगी। यहाँ पे मैं ये वन फोर्थ कप का मेज़रमेंट है मेरा। यहाँ पे मैं हाफ कप ली हूँ, दो बार ली हूँ वन फोर्थ कप का, तो हाफ कप हुआ वो। इसको थोड़ा अच्छा से पूरा फाइन करके पीसेंगे, थोड़ा सा भी दरदरा सा नहीं रहना चाहिए। और जितना पानी आपको चाहिएगा पीसने के टाइम पे, उतना आप ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ऐड नहीं की थी क्योंकि दही मेरा थोड़ा पतला था, और इसी टाइम पे मैं ऐड करूँगी क्योंकि डोसा का बैटर जो होता है वो थोड़ा सा पतला होता है, ज़्यादा थिक नहीं रहता है। मैं आपको दिखाऊंगी कितना कितना पतला होना चाहिए। इसी तरह से मैं दो बैच करके मेरा जितना दाल चावल भिगोया था मैं उसको पीस के रख दूँगी एक बाउल में। इसको अभी मैं दो तीन घंटा इसको रख दूँगी क्योंकि फर्मेंटेशन जो जो लोग मतलब जो होता है फर्मेंटेशन करने का टाइम, वो प्रोसेस थोड़ा बहुत लॉन्ग होता है। तो ठंडा का दिन में थोड़ा ज़्यादा टाइम रखना पड़ता है, एक दिन रखने के बाद ही वो फर्मेंटेशन ठीक से होता है। यहाँ पे मैं वन टीस्पून जैसे नमक डाल के उसको ढक के रख दूँगी। और डोसा के लिए चटनी चाहिए होता है, sambar चाहिए होता है। sambar का रेसिपी जो है मैं यहाँ पे नहीं डालूँगी क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, फिर आप लोग सब भाग भोग जाएंगे बिना देखे ही, बिना वॉच किए ही। इसलिए sambar वाला वीडियो मैं दूसरा किसी दिन अपलोड करूँगी। यहाँ पे मैं एक कप चना दाल को उसको वॉश करके ले ली हूँ। और यहाँ पे मैं एक कढ़ाई बैठा दी हूँ, थोड़ा सा रिफाइन ऑयल वन टीस्पून जैसे रिफाइन ऑयल उसमें डाली हूँ। और यहाँ पे हम थोड़ा सा जीरा चटकाएंगे, दो ठो हरी मिर्च मैं डाली हूँ। आप अपना तीखा कितना पसंद करते हैं उतना ले सकते हैं, या बिन, बिना तीखा खाना पसंद करें वो भी हरी मिर्च को स्किप कर सकते हैं। और आधा इंच करीब अदरक थोड़ा सा टुकड़ा करके उधर फ्राई कर दी हूँ तेल में, हल्का जस्ट फ्राई करना है। और यहाँ पे वो जो चना दाल वाश करके रखी थी उसको भी मैं डाल के लाइट ब्राउन होने तक थोड़ा सा फ्राई करूँगी। ये देखिए, और इसको ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करेंगे, नहीं तो जो चना दाल का मिक्सचर आता है ना वो उसी तरह लगेगा। और इसी टाइम पे मैं एक ग्लास डेढ़ ग्लास जैसे पानी दूंगी क्योंकि चना दाल जो है फूलेगा अच्छे से। और इसी टाइम पे मैं वन टीस्पून नमक भी ऐड कर दे रही हूँ। नमक यहाँ पे अगर आप लोग नहीं डालेंगे तो जब chatni बनाने के टाइम पे भी आप लोग डाल सकते हैं। और ये जैसे ही थोड़ा सा बॉयल आ जाएगा तो ढक के इसको मैं रख दूँगी एक दो घंटा, वो अच्छे से फूल जाएगा क्योंकि पानी भी गर्म होगा। तो इसलिए मैं पानी उसी टाइम पे डाल दी थी। तो वो अच्छे से फूलेगा। तो यहाँ पे मैं इसको आधा आधा करके डालूँगी क्योंकि छोटा जार है। आप अगर बड़ा जार ले, लेंगे तो वो एक साथ भी भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे नहीं तो जब चटनी पीसेगा ना तब वो बहुत हो जाएगा तो ग्राइंडर चलेगा ही नहीं। यहाँ पे मैं टू टीस्पून जैसे पीनट्स ली हूँ और टू टीस्पून जैसे नारियल था मेरे पास, नारियल डाली हूँ। आप इन दोनों के अलावा भी इसको बना सकते हैं चटनी को। जितना पानी का रिक्वायरमेंट है उतना मैं दे दी हूँ, पानी पतला बना दी हूँ चटनी को। और यहाँ पे छोंक लगाई हूँ मैं थोड़ा सा रिफाइन ऑयल और उसमें से थोड़ा सा हींग डाल के थोड़ा सा सरसों, जीरा और कड़ी पत्ता दे के उसको छोंक लगा दी हूँ। उसको अभी साइड कर लेंगे। अभी उसी कढ़ाई में मैं उसका मसाला बनाने वाली हूँ। डोसा बनाएँगे तो मसाला तो ज़रूरी है। यहाँ पे मैं थोड़ा सा बड़ा साइज़ का, ज़्यादा बड़ा नहीं, थोड़ा सा बड़ा साइज़ का आलू चार ठो ली हूँ। और उसी कढ़ाई में मैं थोड़ा सा तेल डाल के उसको बैठा दी हूँ और इस तरफ़ से बॉयल आलू को थोड़ा सा स्मैश कर ले रही हूँ। आप चाहे तो स्मैशर लेके भी स्मैश कर सकते हैं और नहीं तो ऐसे ही मेरी तरह फोक फोक में से भी स्मैश कर सकते हैं, हाथ में भी कर सकते हैं या तो ग्रेटर लेके ग्रेट कर लेने से भी हो जाएगा। और यहाँ पे मेरा तेल जो है गर्म हो गया था उसी में मैं थोड़ा सा जीरा छौंक लगा दी हूँ। और जो हरी मिर्च काट के रखे थे उसको थोड़ा सा फ्राई कर दूँगी। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं काड़ी पत्ता दे रही हूँ, थोड़ा सा स्मेल आएगा जो मसाला है हम लोगों का। अभी उसके बाद फिर मैं जो थोड़ा सा प्याज यहाँ पे दो मीडियम साइज़ का प्याज को ऐसे स्लाइस करके ली हूँ और एक ठो बड़ा सा गाजर को ऐसे ग्रेटेड करके ले ली हूँ, लेकिन उसको मैं बाद में डालूँगी। और प्याज थोड़ा जल्दी सॉफ्ट हो जाए इसलिए मैं यहाँ पे हाफ़ टी स्पून जैसे नमक डाल के प्याज को थोड़ा सा भूनूँगी। प्याज में ज़्यादा नमक नहीं देंगे क्योंकि आलू जब देंगे वहाँ पे उसी टाइम पे भी नमक मैं ऐड करूँगी, इसीलिए मैं इस टाइम पे ज़्यादा नमक दिए नहीं हूँ। और यहाँ पे थोड़ा सा हल्दी डाल देंगे और थोड़ा सा हाफ़ टी स्पून जैसे हल्दी पाउडर और मिर्ची पाउडर डाल के उसको मैं थोड़ा सा भूनूँगी ताकि वो कलर जो है अच्छा आ जाए। और यहाँ पे थोड़ा सा मैं जीरा पाउडर और धनिया पाउडर भी ऐड कर दे रही हूँ, वही हाफ़ टी स्पून से कम, उससे ज़्यादा नहीं देंगे। ये हमारा प्याज जो है भून के तैयार हो गया है। जो गा, गाजर है उसको जो मैं ग्रेट करके रखी थी उसमें से थोड़ा सा मैं बचा दी हूँ और आधा से ज़्यादा मैं कढ़ाई में डाल दी हूँ। थोड़ा सा फ्राई होने के बाद अभी ये जो आलू हमारा मैश हो चुका है तो उसको मैं कढ़ाई में डाल दूँगी और अच्छे से उधर उसको थोड़ा सा भुनेंगे और इसी टाइम पे मैं थोड़ा सा यहाँ पे पानी दूँगी क्योंकि थोड़ा सा गीला गीला रहता है जो आ, हम लोग होटल वगैरह में भी खाते हैं तो थोड़ा सा गीला गीला रहता है। और इसी टाइम पे मैं एक चीज़ भूल गई हूँ जो यहाँ पे तो मैं नमक डाल दे रही हूँ अब जैसे कि बोला था आलू के टाइम पे मैं नमक डालूँगी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लेंगे। और ये जो चना दाल है मैं एक्चुअली अभी मैं उसको दूसरा कढ़ाई में एक फ्राई करके यहाँ पे डाल रही हूँ। नहीं तो हम लोग जब प्याज भून रहे थे उसी टाइम पे मैं भूल गई थी चना दाल को थोड़ा सा फ्राई करने के लिए। कोई बात नहीं, इसी टाइम पे भी फ्राई करके डाल सकते हैं।
और इसी टाइम पे मैं थोड़ा सा धनिया पत्ता दे के उसको गैस को बंद कर दूँगी। हमारा आलू और चटनी दोनों मसाला जो है वो रेडी हो गया है। अभी तावा बैठा के डोसा को बनाना शुरू करते हैं। तावा जो होता है वो बहुत अच्छे से गर्म कर लेंगे पहले और थोड़ा सा पानी छिटक दे के उसको थोड़ा सा हल्का ठंडा करेंगे। उसके बाद जो बैटर है अच्छे से घूमेगा, बिल्कुल चिपकेगा नहीं। अब उसके ऊपर थोड़ा सा मैं तेल आप डाल सकते हैं या बटर भी डाल सकते हैं थोड़ा सा क्रिस्पीनेस लाने के लिए। मैं पास से आपको दिखा रही हूँ, देखिए थोड़ा सा कलर भी चेंज हो गया है और उसके ऊपर थोड़ा सा चटनी लगा के रेड वाला जो चटनी होता है या टमाटर सॉस भी आप लगा सकते हैं। जो आलू बनाए थे उसको अभी हम लोग उसके ऊपर दे के उसको फोल्ड कर देंगे। देखिए कितना अच्छे से कितना क्रिस्पी डोसा बन के घर में पूरा रेडी हो चुका है।
ये देखिए बिल्कुल लग रहा है ना मार्केट स्टाइल डोसा। अभी फटाफट आप लोग भी सब इस तरह से इंस्टेंट बनाइए, अपना अनुभव मेरे साथ ज़रूर शेयर करेंगे। अगर अच्छा लगा होगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for watching.